हेलो नमस्कार, जय हिंद, कैसे हो? तो यार आज यूपी में बारिश हो रही है। एक्चुअली बारिश सच में भी हो रही है मेरी प्रयागराज में। और फिलहाल मैं जिस बारिश की बात कर रहा हूँ वो वैकेंसीज़ की बारिश है, लेकिन इसमें हमारे काम की सिर्फ एक ही VACANCY है जिसमें ट्वेल्थ पास एलिजिबल है। तो मैं उसी के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ और उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो है। और ये VACANCY है उत्तर प्रदेश पुलिस रेडियो संवर्ग में सहायक परिचालक के पदों पर सीधी भर्ती है, ठीक है। तो ये VACANCY का नोटिफिकेशन अभी कुछ करीब एक घंटे पहले आया है और मुझे नहीं पता वीडियो मैं आज अपलोड कर पाऊँगा कल अपलोड करूँगा, क्योंकि थोड़ा सा नेट इशू रहता है मेरे एरिया, मतलब मेरे घर के आसपास। तो चलिए देखते हैं। तो टोटल इसमें आपकी तेरह सौ चौहत्तर पोस्ट है, ठीक है। टोटल इसमें आपकी तेरह सौ चौहत्तर पोस्ट है, जिसमें से आपकी यूआर के लिए पाँच सौ बावन पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ सैंतीस पोस्ट है और ओबीसी जो कि नॉन क्रीमी लेयर हूँ उनके लिए तीन सत्तर पोस्ट है और एससी एसटी के लिए आप देखो दो सौ अट्ठासी और सत्ताईस पोस्ट है। तो इतनी पोस्ट है और ये कुछ अलग से पोस्ट है इनके लिए, तो आप इनको भी देख सकते हो। तो मोटा मोटा ये है कि आपके लिए तीन सौ सॉरी तेरह सौ चौहत्तर पोस्ट है, जो कि काफ़ी है मुझे लगता है, क्योंकि इस वक्त यार जितने बंदे अभी एयरफोर्स नेवी वाले हैं सब लोग परेशान हो। तो I think आप इसमें ट्राई कर सकते हो अगर आपको ट्राई करना है तो, अगर VACANCY वाला कोई इशू है तो। अगर बात करें ऑनलाइन अप्लाई करने की डेट की, तो आपकी डेट स्टार्ट हो रही है ऑनलाइन एप्लीकेशन की 20 जनवरी से और आप इसको 28 फेब तक अप्लाई कर सकते हो। यानी कि आपके पास टाइम खूब सारे अप्लाई करने के लिए। तो आपके पास अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप उसे ईजिली बनवा के अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि टाइम देखो खूब दे रखा है, ठीक है यार। तो इस डेट तक आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी आपकी फ़ीस की लास्ट डेट भी 28 फरवरी ही है और आपका फॉर्म सबमिट करने की लास्ट डेट भी 28 फरवरी ही है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपका जो चार्ज है वो अधिक है, चार सौ रुपये आपकी फ़ीस लगने वाली है। तो अगर आप इस फॉर्म को भर रहे हो तो चार सौ रुपये आपको इसकी फ़ीस देनी पड़ेगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। बाकी यार जो पुलिस कांस्टेबल की VACANCY आती है उसमें इतनी नहीं होती है, लेकिन ये थोड़ी सी रेडियो ऑपरेटर की, असिस्टेंट रेडियो ऑपरेटर की है, तो इसमें थोड़ी ज़्यादा है। और अगर बात करें क्या बोलते हैं कि Eligiblity क्राइटेरिया क्या है, ठीक है यार। तो देखो Eligiblity क्राइटेरिया सिर्फ इसमें देखो ट्वेल्थ पास बोला गया है। भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड से भौतिकी एवं गणित विषयों सहित इंटरमीडिएट परीक्षा अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण की हो। मतलब कि आप या तो भारत द्वारा, यानी कि सिर्फ यूपी बोर्ड से नहीं, आप किसी भी बोर्ड से हो, आप किसी भी स्टेट के बोर्ड से पढ़े हो, आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपका मैथ और फिजिक्स होना चाहिए ट्वेल्थ में। और अगर आपने ट्वेल्थ नहीं कर रखा है मैथ फिजिक्स से, तो उसके समकक्ष यानी कि उसके इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री हो वो मान्य की जाएगी। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं मैं कि अगर आपको एनडीए की प्रिपरेशन करनी है तो अग्नि 2.0 एनडीए का क्रैश कोर्स अनअकैडमी पर स्टार्ट हो चुका है, तो आप इसमें एनरोल कर सकते हो। 90 डेज़ का क्रैश कोर्स है, इजीली आप इसमें एनरोल कर सकते हो। और ये बैच आपका 5 जनवरी से लेकर फिफ्थ मार्च तक चलने वाला है, तो ये आपके लिए बहुत सही रहने वाला है। और इसके अलावा आपका alpha NDA batch already start हो चुका है, जो कि 29 दिसंबर से स्टार्ट हो गया था। तो अगर आपको कंप्लीट कोर्स चाहिए तो आप इसमें एनरोल कर सकते हो। और बाकी आपका अग्नि टू टू पॉइंट ओ, नाइन डेज डेज का क्रैश कोर्स है, तो आप इसमें भी एनरोल कर सकते हो। और आप सभी को पता है कि आइकॉनिक प्राइस सब्सक्रिप्शन क्या होता है, इसमें आपको प्लस के सारे बेनिफिट मिल जाते हैं। इसके अलावा आपको इसमें रेजा हैंड और आस्क डाउट के और इसके अलावा भी काफ़ी सारे एडिशनल फीचर भी मिल जाते हैं। तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन को भी देख सकते हो कि क्या होता है। और ये आपका बेसिक सा डिफरेंस है प्राइस में, ये आपका प्लस का प्राइस है और ये आपका आइकॉनिक का प्राइस होता है। और अगर बात करें प्राइसिंग की एनडीए प्लस की, तो ये आपकी एनडीए प्लस की प्राइस है। आप यहाँ पर हमारा कोड aryan75 यूज़ करोगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा आपका ये Airforce Navy Coastguard का प्लस प्राइस है, तो आप यहाँ पर हमारा कोड aryan75 यूज़ करोगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। एयरफोर्स नेवी की बैचेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप उनको भी देख सकते हो। इसके अलावा आप aryan75 कोड को यूज़ करके फ्री की काफ़ी सारी क्लासेस अनलॉक कर सकते हो। ये नहीं कि आप सिर्फ प्लस ही लोगे, आप फ्री क्लास भी इस पर अटेंड कर सकते हो। तो लौटते अपने वीडियो पर, आ, मैंने आपको I think eligibility criteria बता दिया है। और यहाँ पर देखो आ, आपको जो आ, एक तरीके से नोटिफिकेशन उसको बहुत ही डिटेल में पढ़ लेना है, ठीक है यार। और इसके अलावा देखो जिसके पास भी ओ लेवल डिग्री हो या कोई भी मतलब इनमें से कोई डिग्री हो, एनसीसी का बोल सकते हो, बी प्रमाण पत्र हो, ठीक है, प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि सेवा हो, तो आप इसको भी ज़रूर लगा देना। क्योंकि होगा क्या कि मान लो दो कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स इक्वल हैं, बराबर हैं, तो जिनके पास ये एडिशनल डिग्री होगी उनको प्रायिकता दी जाएगी, ठीक है, उनको एक तरीके से उनको आ, उनको सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है यार। तो आप इसको आ, अगर आपके पास डिग्री है तो आप इन्हें ज़रूर लगाना, अगर नहीं तो कोई बात नहीं है, कोई भी इसमें टेंशन की बात नहीं है, आप सिर्फ ट्वेल्थ पास हो उतना काफ़ी है। अगर बात करें एज की, तो आपकी एज लिमिट है अट्ठारह से लेकर बाईस, ठीक है, अट्ठारह से लेकर बाईस साल तक की आपकी एज लिमिट है। और इसमें आपको जो रिजर्वेशन मिलता है यूपी कैंडिडेट्स को मिलेगा। यूपी की अगर आप हो तो आपको ओबीसी, एससी, एसटी वालों को रिजर्वेशन मिल जाएगा एज में कुल मिलाकर। तो पाँच साल के एज में मिलता है आपको छूट एक तरीके से। तो बाईस में अगर आप पाँच ऐड करोगे तो, तो टोटल आपका ट्वेंटी सेवन ईयर तक ओबीसी और एससी एसटी का एज आपका लिमिट हो जाएगा, ठीक है यार। और अगर बात करें हम मटेरियल क्या बोलते हैं वैवाहिक स्थिति की, तो आ, देखो आप इन दोनों पढ़ लो क्या लिखा हुआ है, आपके लिए काम की बातें हैं, ठीक है। बाकी आ, अगर बात करें हम पेपर पैटर्न की जो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो आपका पेपर पैटर्न पूरा देखो ये दे रखा है। चार सौ नंबर का आपका पेपर होगा और पेपर आपका ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन नहीं, पेपर आपका ऑनलाइन होगा, ठीक है। और चार सौ नंबर का होगा। सौ नंबर का आपका हिंदी होगा और सौ नंबर का सामान्य ज्ञान और विज्ञान होगा और सौ नंबर का मानसिक योग्यता परीक्षा और संख्यात्मक योग्यता परीक्षा होगी और सौ नंबर की मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धि लब्धि परीक्षा और तार्किक परीक्षा होगी। तो टोटल आपका चार सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर रहेगा। पेपर मतलब कि क्वेश्चन चार सौ नहीं आएंगे, आपका क्वेश्चन पेपर चार सौ नंबर रहेगा और पूरे आपके ढाई घंटे का समय मिलेगा, ठीक है। मतलब कि पेपर आपका ढाई घंटे का होगा और चार सौ नंबर का होगा, ठीक है। और पेपर आपका ऑनलाइन होगा। और इसके अलावा अगर इसके में आपकी और आपकी काम की बात की जाए, अगर हाँ देखो बात की जाए हाइट की, तो आ, अगर आप अगर आप ओबीसी या अनरिजर्व कैटेगरी से या ईडब्ल्यूएस से तो आपकी हाइट 168 सेमी होनी चाहिए। ओबीसी और यूआर कैटेगरी और यू ईडब्ल्यूएस के लिए भी 168 होनी चाहिए। और अगर आप और आ, देखो एसटी एससी के लिए भी है, ठीक है, एससी के लिए भी आपकी 168 ही होनी चाहिए। और अगर आप एसटी से हो तो आपकी 160 सेमी हाइट चल जाएगी, इतने आपके लिए काफ़ी है। और अगर बात करें सीना यानी चेस्ट की, तो सीना 79 सेंटीमीटर क्या बोलते हैं अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग और सामान्य, ठीक है, मतलब कितना 79 नॉर्मल होना चाहिए और आपका कम से कम 80 84 सेमी आपका फुलाने पर होना चाहिए। और एसटी के लिए 77 से लेकर 82 तक होना चाहिए, ठीक है। और सीना यानी कि आपका चेस्ट न्यूनतम यानी कि मिनिमम 5 सेंटीमीटर फूलना अनिवार्य है, इतना आपका चेस्ट फूलना चाहिए फुलाने पर, ठीक है। और अगर बात करें महिलाओं के लिए तो महिलाओं के लिए 152 सेमी हाइट है और एसटी के लिए 147 हाइट है। और अगर बात करें वजन की तो महिला की न्यूनतम वजन 40 केजी होगा, मैक्सिमम अब दे नहीं रखा इसमें, ठीक है। अगर बात करें फिजिकल टेस्ट की कि फिजिकल टेस्ट कितना होगा, तो अगर आप पुरुष हो यानी आप मेल कैंडिडेट हो तो आपका फिजिकल टेस्ट 4.8 किलोमीटर की रनिंग होगी आपकी 28 मिनट में। तो, तो टाइम थोड़ा सा यहाँ पर देखो आ, दे रखा है ज़्यादा as compare to UP police constable, क्योंकि four point eight kilometre twenty eight minute और यूपी पुलिस में I think twenty four twenty five minute में ही होता है, तो ये अच्छी बात है। और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो तो आपको 2.4 किलोमीटर रनिंग करनी पड़ेगी 16 मिनट में। तो ये आपका है क्या बोलते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हो गया एक तरीके से, पीईटी या शारीरिक दक्षता परीक्षा, ठीक है। और इसके अलावा भी आ, आपको डिटेल में पढ़ लेना है सब कुछ। बाकी आपको मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा, चरित्र सत्यापन यानी कि आई थिंक कैरेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह बोल रखा होगा, ठीक है। और देखो यहाँ पर दे रखा है कि किसको कितनी छूट मिल रही है, तो S C S T O B C E W S आप सभी हमने देख लो। और आई थिंक मैंने आपको सब कुछ बता दिया इसमें जो भी आप काम की बातें हैं। और इसके अलावा कोई डाउट आपका बचता है तो आप इसे आ, मेरे से क्वेश्चन कर सकते हो। और ये देखो मैंने आपको जैसे बता रखा है कि आपके पास अगर डोएक द्वारा या नाइलेट द्वारा ओ लेवल की डिग्री नहीं है तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर है तो आप इसे लगा देना, ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि इससे क्या क्या बेनिफिट आपको मिलने वाला है इन फ्यूचर। और इसके अलावा देख लेते हैं इसमें कुछ काम की बातें और हैं या नहीं है जो कि आपको। और हाँ, एक बात और कि नोटिफिकेशन में कहीं भी पे लेवल नहीं दे रखा है, तो मैं आपको बता सकूँ कि मतलब कि इसकी पेमेंट कितनी हो, सैलरी कितनी होती है, क्योंकि नोटिफिकेशन में कहीं भी पे लेवल नहीं दे रखा है कि पे लेवल या ग्रेड पे कुछ भी दे रखा होता तो हम मोटा मोटा आइडिया लगा लेते। लेकिन आई थिंक यूपीपी की जो कांस्टेबल की सैलरी होती है लगभग उस उतनी सैलरी होती होगी, मेरा सिर्फ आइडिया है, बाकी मुझे नहीं पता सैलरी कितनी होती है। और यहाँ पर अगर हम बात करें सिलेबस की, तो ये आपका हिंदी का सिलेबस है। और विज्ञान और सामान्य ज्ञान में ये आपका विज्ञान का है। विज्ञान में सिर्फ मुझे फिजिक्स दिख रहा है, तो अगर आप एयरफोर्स नेवी वाले तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, क्योंकि इसमें सिर्फ फिजिक्स आ रहा है विज्ञान में, और विज्ञान साथ सामान्य ज्ञान में ये आपका पूरा सिलेबस है, तो आप इनको अच्छे से पढ़ लेना, ये सामान्य ज्ञान हो गया। और ये numerical and mental ability test हो गया, तो ये न्यूमेरिकल एबिलिटी टेस्ट का सिलेबस हो गया। और ये आगे आपका मेंटल एबिलिटी टेस्ट का सिलेबस हो गया। और आगे आपका जो चौथा सेक्शन है, क्या बोलते हैं, मेंटल एप्टीट्यूड टेस्ट या लॉजिकल या test reasoning test, I Q reasoning test, जो भी आप बोल सकते हो बोल सकते हो। तो ये आपके सिलेबस कुछ इस प्रकार दे रखे हैं, जो कि मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, तो आप टेलीग्राम जगह डाउनलोड से कर लेना, ठीक है यार। तो मोटी मोटी बात यह है कि आपका फॉर्म बीस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है और अट्ठाईस जनवरी सॉरी अट्ठाईस फरवरी तक आपका पेपर चलने वाला है। पेपर आपका चार सौ नंबर का होगा और इसमें आपकी टोटल एक तेरह सौ चौहत्तर पोस्ट, जो कि काफ़ी मुझे लगता है अगर आपको फाइट करना है तो। और I think मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, ठीक है यार। ट्वेल्थ पास आप इसके लिए एलिजिबल हो, फॉर्म फीस चार सौ रुपये है, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।